हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं Mussarat, welcome back to my channel. आज की वीडियो है जी Hair Protein Mask के ऊपर। अगर आप लोगों के बाल किसी भी तरह डैमेज हो गए हैं, रिबॉन्डिंग करा के, स्ट्रेटनर करके,
या फिर हाइलाइट्स करवा के और हर मंथ डाई करवा के, या किसी भी तरह आपके बाल डैमेज हो गए हैं, या फिर आपके बचपन से ही बाल ड्राई हैं, डैमेज हैं, रफ़ हैं, तो फिर टेंशन की कोई बात नहीं है, क्योंकि मैं आज आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा Hair Protein Mask जो आप अप्लाई करेंगे तो दिल से मुझे दुआएं देंगे। उसके इतने अच्छे और इतने ऑसम रिज़ल्ट हैं कि आपके बाल उससे सॉफ्ट हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे। इस मास्क को अप्लाई करने के बाद ड्राइनेस तो आपके बालों से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। अब जिनके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज और ड्राई हैं उन्होंने वीक में, हर वीक में एक बार लाजमी अप्लाई करना है। और उसके बाद जब आपको लगे कि आपके बाल ड्राई हो रहे हैं या आपने स्ट्रेट करे हैं बाल या फिर कर्ल्स डाले हैं तो बाल उसके बाद अकड़ अकड़ से जाते हैं, तो उनको सॉफ्ट करने के लिए आप ये मास्क अप्लाई कर सकती हैं। आप चाहें तो मंथ में एक बार भी इस मास्क को लगा सकते हैं। तो फिर चलें देख लेते हैं इस मास्क को बनाना कैसे है। प्रोटीन मास्क बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं बटर ले रही हूँ, मक्खन। आप किसी भी कलर का ले सकते हैं, येलो है तो येलो ले लें, वाइट है तो वाइट ले लें, कोई मसला नहीं है। यहाँ मैं इसके टू टेबल स्पून लूँगी बड़े वाले। बस आपने कोशिश ये करनी है कि मक्खन वो नहीं लेना जो बिल्कुल पिघला हुआ हो, लिक्विड ही फॉर्म में हो, आपने ऐसा वाला ही मक्खन लेना है। दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं लूँगी मिल्क यानी दूध। चार टेबलस्पून हमने इसके लेने हैं। आराम आराम से इसको हमने इसके अंदर डाल के मिक्स करना है। आप कोई भी मिल्क ले सकते हैं जो आपके घर में आता हो, खुला ले लें, डब्बे वाला ले लें, कच्चा ले लें, पक्का ले लें, जो आपके पास उस टाइम मौजूद हो आप ले सकते हैं। अब मिल्क को और बटर को अच्छे तरीके से आपस में मिक्स कर देना है, एक पेस्ट सा बना लेना है इसका। तीसरी चीज़ अब मैं डाल रही हूँ दो टेबलस्पून बड़े वाले भरकर हमने दही के ले लेने हैं इसके अंदर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर हाफ़ लेमन लेना है और उसके छः से सात कतरे जो हैं हमने नींबू के इसके अंदर डाल देने हैं। और अब आखिर में यहाँ पे मैं डाल दूँगी कोई भी कंडीशनर अगर आपके पास है तो आप वो भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे लॉरियल का ले रही हूँ। आपके पास कोई भी कंडीशनर है आप वन टेबलस्पून जो है भरकर उसके अंदर डाल देंगे और इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे इन सब का। सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम देख लेते हैं कि इस मास्क को अप्लाई कैसे करना है।
अब आप देख सकते हैं मेरे बालों की कंडीशन मास्क लगाने से पहले। जब भी कोई मास्क अप्लाई करें या फिर ऑयलिंग करें तो जिनके बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, हेयर फॉल होता है, तो वो पहले कंघी कर लिया करें ताकि उनको कम से कम हेयर फॉल हो। अभी यहाँ पे हम अपने बालों के सारे टेंगल्स को निकाल लेंगे और फिर उसके बाद हम इन पर मास्क अप्लाई करेंगे। मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं, मतलब बहुत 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 ज़्यादा, सर्दी हो गर्मी हो मेरे बाल हमेशा ड्राई रहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में नज़र आ रहा होगा। तो इसको मैं वीक में दो बार तो लाजमी अप्लाई कर लेती हूँ। बालों को अच्छी तरह से कॉम करने के बाद, सुलझाने के बाद अब जो है हम अपने मास्क को अप्लाई करेंगे अपने बालों में। आपने जो है रूट्स को, मतलब जड़ों को जो है वहाँ पे अप्लाई नहीं करना, बाकी आपने लेंथ पे अप्लाई करना है, लेंथ से ऊपर अप्लाई करना है, मतलब जड़ों में ना लगे बस ये, क्योंकि इसके अंदर कंडीशनर है तो फिर इससे ये ना हो कि आपको हेयर फॉल हो जाए, आप लगा दें रूट्स में, तो इसको रूट्स में नहीं लगाना, ऊपर ऊपर लगाना है और बालों की लेंथ पे लगाना है। आपने पार्टीशन करते हुए अपने बालों में ये मास्क अप्लाई करना है कुछ इस तरह से, जहाँ जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। आपने एक एक बाल पे मास्क अप्लाई करना है ताकि आपको बेस्ट रिज़ल्ट मिले। मेरा एक साइड पे मास्क कंप्लीट हो चुका है, अब मैं दूसरी साइड पे अपना मास्क अप्लाई करूँगी। यहाँ मैंने अपने दूसरी साइड पे भी पूरे मास्क अप्लाई कर लिया है बालों में, रूट्स को छोड़कर। बालों में मास्क अप्लाई करने के बाद हीट के लिए हम सर पर शॉपर पहन लेंगे और 40 मिनट्स तक जो है 40 मिनट तक बालों को ऐसे ही रहने देंगे और 40 मिनट्स के बाद हम नॉर्मल जैसे बालों को वॉश करते हैं वैसे ही बालों को वॉश कर लेना है, पहले शैम्पू और फिर कंडीशनर से। 40 मिनट प्रोटीन मास्क अप्लाई करने के बाद अब मैंने बालों को कर लिया है वॉश। ये हाफ ड्राई हुए हैं, आपने कभी भी गीले बालों में कॉम नहीं करना। अब मैं आपको फाइनल रिज़ल्ट दिखाती हूँ ड्राई होने के बाद। ड्राई होने के बाद कपड़े शपड़े चेंज करके मैं आ गई हूँ आपको रिज़ल्ट दिखाने के लिए। अभी आप देख सकते हैं मेरे बाल कितने ज़्यादा सॉफ्ट लग रहे हैं, शाइनी लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्मूथ लग रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि बालों में ना किसी ने एकदम से जान डाल दी है। इतना ज़बरदस्त प्रोटीन मास्क का रिज़ल्ट आया है। जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे और आपके बालों से जो फ्रिजीनेस है ना वो चली जाएगी और ड्राइनेस तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, जैसे मेरे बालों से ख़त्म हो गई है। माशाल्लाह बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। आप भी ट्राई कीजिएगा, आप भी अपना फीडबैक मेरे साथ लाजमी शेयर करना कि आपका इसके साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा। और अगर आप भी किसी रेमेडी का रिव्यू चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, मैं उस पर लाजमी वीडियो बनाऊंगी। और अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को करना लाइक। और मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।